तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने samsung galaxy में multitasking कर पाएंगे, या फिर बोल सकते हैं बहुत सारे काम आप इकट्ठे कर सकते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल पे देख लिया होगा। तो आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोरा, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप मल्टी multitasking कर सकते हैं। आप बोल सकते हैं मल्टी विंडो यूज कर सकते हैं अपने samsung galaxy में। जैसा कि मान लो कि आप यहाँ पर एक जगह अपनी गैलरी खोल ली और एक जगह आप यहाँ पर और कुछ खोलना चाहते हैं या अपना कैलकुलेटर खोलना चाहते हैं, तो आप इसमें दो तीन तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। कैसे? एक तो आप यहाँ डायरेक्ट दो फिंगर से ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपका split screen व्यू खुल जाएगा, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप कुछ और भी टास्क करना चाहते हैं, लाइक कैलकुलेटर खोलना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर अपना कैलकुलेटर भी खोल लेंगे और ऊपर आपका जो भी टास्क चल रहा है वो दोनों चीज़ें आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ये तो हो गया अगर आपको दो चीज़ यूज़ करनी है। अगर एक से जो आप एक तरीके तो हो गया split screen व्यू का ऐसा, और दूसरा तरीका है अगर मान लो आपने इसको खोल के रखा है और दूसरी स्क्रीन खोलनी है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है रिसेंट मेन्यू पे। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा, आप देख रहे होंगे, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप फिर यहाँ पर कोई दूसरी भी अपनी ऐप को यूज़ कर सकते हैं, लाइक कैमरा एक्सेस करना है तो आप यहाँ पर कैमरा को भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया एक दूसरा मैटर split screen व्यू का ओपन करने का। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं शो कर रहा है तो आपको करना क्या है, आपको जाना है सबसे पहले अपने मोबाइल के गुड लक ऐप में। गुड लक ऐप में जाने के बाद आपको जाना है वहाँ पर multitasking वाला ऑप्शन आएगा, मल्टी मल्टी स्टार वाला आपको ऐप मिलेगा, आपको उसमें जाना है। वहाँ जाने के बाद वहाँ जाने के बाद आपको इसको ऑन कर लेना है, quick launch of the multi window आपको दिख रहा होगा, आपको इसको ऑन कर लेना है। और वहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, open split screen view, open in popup view. आपको दोनों में से किसी को सिलेक्ट कर लेना है जिसमें भी आपको यूज हो। ये हो गया एक नॉर्मल अगर आपको यूज़ करना और अच्छा मल्टी आपको टास्किंग यूज़ करना है तो आप पॉपअप व्यू यूज़ कर सकते हैं। कैसे? लाइक मैंने ये गैलरी खोली और मुझे ये पॉपअप व्यू में करना है तो मैं यहाँ से ड्रैग करूँगा, ये यहाँ से कॉर्नर से, और ये पॉपअप स्क्रीन में आ जाएगी। आप देख सकते हैं जितना भी मुझे स्क्रीन चाहिए मैं इसको उठा के यहाँ से मूव भी कर सकता हूँ, छोटा करना चाहूँ छोटा भी कर सकता हूँ। उसके बाद मुझे कोई दूसरा टास्क खोलना है, लाइक मुझे यहाँ पर कॉल डायलर खोलना है, मैंने उसको भी यहाँ से स्वाइप करा, मैंने उसको भी यहाँ से स्वाइप करा और ये भी यहाँ पर छोटा हो गया, आप देख सकते हैं ये भी यहाँ पर छोटी हो जाएगी स्क्रीन, आप उसको भी यहाँ पर खोल सकते हैं। इसके अलावा भी आकर आपको और कुछ खोलना है, लाइक अब मुझे यहाँ पर ये फाइल मैनेजर खोलना है तो मैंने उसको भी खोल लिया, मैंने उसको यहाँ से भी छोटा करा, उसको भी यहाँ पर कर लिया, ठीक है। आप इसको मिनिमाइज भी कर सकते हैं, आप यहाँ पर डायरेक्टली होम बटन दबाएंगे तो सब मिनिमाइज हो गए। आप देख रहे होंगे ये आपको साइन बना हुआ आ रहा है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको तीनों ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको जिसको एक्सेस करना हो, लाइक गैलरी को एक्सेस करना है तो गैलरी एक्सेस हो जाएगी, ऐसे ही फाइल मैनेजर एक्सेस करना है या कॉल एक्सेस करना है, यहाँ आप बहुत सारे भी और भी खोल सकते हैं। इस तरीके से ये यूज़ होता है। और अगर आपको उसको बड़ा करना हो तो आपने जिस पे गए, यहाँ जाने के बाद आपको मिलेगा बड़ा करने का ऑप्शन और यहाँ पर इसको बड़ा भी कर सकते हैं।
ऐसे ही अगर आप उसको मिनिमाइज़ करना चाहते हैं और छोटा, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, वो ऑटोमेटिक मिनिमाइज भी हो जाएगा। तो इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर एडवांस फीचर्स पे। एडवांस फीचर पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है। फीचर पे जाने के बाद आपको जाना है लैब में। लैब में जाने के बाद आपको ये ऑप्शन मिलेंगे दो, full screen in split screen view, जो कि अब मैंने यूं करके खोला था, ये split screen व्यू के लिए है, तो पहले आपको उसको भी इनेबल कर लेना है। और स्वाइप फॉर पॉपअप व्यू, जो कि मैंने बताया, आप राइट दोनों साइड से इसका यूज़ कर सकते हैं, लेफ्ट एंड राइट साइड से दोनों तरफ से पॉपअप व्यू को आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार फीचर यहाँ पर दिया गया है। Multitasking के लिए बहुत ही अच्छा फीचर है। आप जैसे कि आप देख रहे हैं, एक मैंने यहाँ पर ऐसा ऑन कर लिया, दूसरा गया, दूसरे को भी मैंने यहाँ पर पॉपअप व्यू में कर लिया, दूसरे को भी मैंने यहाँ पर पॉपअप व्यू में कर लिया। आप देखेंगे दूसरा भी यहाँ पर पॉपअप व्यू में आ चुका है। इसके बाद भी अगर अभी अगर कोई नोटिफिकेशन आती है जिसको भी आपको multitasking में ओपन करना है, तो सिंपल ही आपको करना क्या है, उसको यहाँ से पकड़ के रखना है, नोटिफिकेशन को ट्रैक करना है और यहाँ पर छोड़ देंगे तो वो split screen व्यू पे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं, अगर आप बीच में छोड़ेंगे तो वो पॉपअप व्यू में ऑप्शन ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये वाला फीचर काम करता है, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है यार भाई। इसको आप यहाँ से दो से तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और भी इसका यूज़ करने का तरीका है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर आपको किसी को पॉपअप व्यू में खोलना है या फिर कुछ करना है, आप यहाँ सेटिंग पे जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ओपन इन पॉपअप व्यू का ऑप्शन मिल जाएगा और आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में multitasking कर सकते हैं। ये जो मैंने स्टेप बताई बहुत ही सिंपल, इसके अलावा भी और भी बहुत सारे तरीके हैं। जैसे लोग बोलेंगे अरे यार ये तो नॉर्मल है, इसके अलावा भी आप बहुत सारे तरीके से कर सकते हैं। बट मैंने आपको ये जो फीचर बताई या बोल सकते हैं ये जो ट्रिक बताई बहुत ही सिंपल है, इसमें आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और बहुत ही ईजिली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये फीचर आपको पता था या नहीं था। एक बार और देख लो, जैसे मैंने यहाँ सेटिंग खोल ली, यहाँ गैलरी खोल ली, गैलरी खोलने के बाद मैंने यहाँ पर प्ले स्टोर खोल लिया जैसे, या गैलेक्सी स्टोर खोल लिया, मैंने एक, एक गैलेक्सी स्टोर भी खोल लिया यहाँ पर। इसके अलावा एक और टास्क खोला जाए प्ले स्टोर का। आप देख सकते हैं ये चार चार टास्क मैंने यहाँ पर खोल के रखे हैं। इसके अलावा भी आप और भी यहाँ पर टास्क को खोल सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे होंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। और अगर मैं अब यहाँ पर होम बटन दबाऊंगा तो सब के सब यहाँ पर मिनिमाइज हो जाएंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो वहाँ पर ओपन होके आपको दिखा भी देगा। आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं और उसको चाहे तो आप मूव ऑन भी कर सकते हैं, ऊपर नीचे यहाँ पर छोड़ देंगे तो वहाँ पर आ जाएगा और इस तरीके से यूज़ कर पाएंगे। उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. ऐसी नई अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। Thank you. दोस्तों मैं उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, या फिर मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं, आप मुझे Comment पे भी दे सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डायरेक्ट डीएम करके भी दे सकते हैं दोस्तों। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो thank you दोस्तों।